Hind everyone, welcome back to my channel. This is Shivangi Bhatt and today we will be starting our topic Fire Fighting, Flooding and Damage Control, under which its first section is causes of damage, flooding and damage control. देखो, आपका जो Damage Control है ये एक ऐसा टर्म है जिसको हम नेवी में यूज़ करते हैं जब आपकी ऐसी सिचुएशंस पैदा हो जाती हैं जिसकी वजह से आपकी शिप डूबने की कगार पे आ जाती है या फिर आपकी शिप को बहुत भारी डैमेज पहुंच जाता है। डैमेज और फ्लडिंग कैसे होती है एक शिप में? या तो कोलाइजन, टक्कर हो गई, या ग्राउंडिंग, शिप मतलब धंस गई अंदर को, वेपन एक्सप्लोजन हो गया, या किसी एनिमी ने अटैक कर दिया, इन चीज़ों की वजह से हो सकती है। आपका एक बहुत इंपॉर्टेंट नीड है कि आप फ्लडिंग और डैमेज को उसकी सबसे छोटे स्टेप में ही रोक दो, कि जैसे वो शुरू हो रहा है वहीं रोक दो ताकि वो चीज़ आगे ना फैले और आपका डैमेज और ना कर दे शिप में। जो आपका रेजिस्टेंस है, मतलब जो आपका रुकाव है, वो डिपेंड करता है कि कितना वाटर टाइट इंटीग्रिटी है, कितना आपका वाटर टाइट है सब्सटेंस जो आपने यूज़ करा है। कॉजेज़ क्या हैं आपके डैमेज के? ये है आपका, देखो आपका किन चीज़ों से डैमेज हो सकता है। ये हो गया कि भाई आपका कोई पाइप या हल, ठीक है, उसका रप्चर हो जाना, या फिर आपका ग्राउंडिंग हो जाना, या फिर आपका टेम्प्रेरी फिक्सिंग हो जाना, जैसे कोई बॉम्ब एक्सप्लोड हो गया, ठीक है, या फिर एक्सप्लोजिव डैमेज हो गया। ठीक है, तो अब हम बात करते हैं जोन्स ऑफ डैमेज की। आपका जो डैमेज है वो अलग-अलग जोन्स में डिवाइडेड है। पहला और सबसे इमीडिएट जोन है आपका प्राइमरी जोन। ये जोन वो होता है कि जहाँ पे आपका डैमेज जस्ट स्टार्ट हुआ है, मतलब जो जोन आपका अफेक्ट हुआ है डैमेज से, तो वो आपका होता है primary zone. Primary primary zone में हम लोग क्या करते हैं बेसिकली कि जैसे हम ये ट्राई करते हैं, जैसे जो उसकी, देखो let's say कि आपकी एक शिप है, ठीक है, वो फ्लड हो गई है, तो हम ये कोशिश करेंगे कि जो फ्लड है ना, जहाँ तक आपकी शिप फ्लड हुई है वो वहीं तक रुक जाए और आगे शिप में ना फैले, ठीक है। तो इसका गोल यही होता है, मतलब प्राइमरी जोन में। फिर सेकेंडरी जोन आपका वो जोन होता है कि जिसमें अभी डैमेज हुआ नहीं है, लेकिन बस निशाने पे है कि जैसे प्राइमरी जोन के जस्ट अगले निशाने पे जो आपके जोन्स होते हैं वो आपके सेकेंडरी जोन होते हैं। तो इसमें क्या होता है, इसमें हम शट कर देते हैं प्राइमरी जोन्स को एकदम, ताकि जो सेकेंडरी जोन है, मतलब जहाँ पे नेक्स्ट जो खतरे का टारगेट है वो बंद हो जाए और वहाँ तक आपका ना फैल सके। फिर आपका रिमोट जोन वो होता है कि जो सबसे लास्ट में जो अफेक्ट हुआ है उस पर्टिकुलर, मतलब उस पर्टिकुलर चीज़ से, जैसे आपका डायरेक्ट आपका डेंजर जोन में नहीं है, ठीक है, काफ़ी कोने में है, लेकिन स्टिल आपका अफेक्ट हुआ है, लेकिन बहुत कम अफेक्ट हुआ है, तो वो आपका होता है रिमोट जोन।
फिर हम बात करते हैं जनरल लीकिंग डिवाइस के, तो ये इंपॉर्टेंट है। इनफैक्ट जोन्स भी इंपॉर्टेंट हैं, पूछ लिए जाते हैं, आपको पता होने चाहिए कि कौन से जोन्स हैं और उसके अंदर मतलब क्या होता है। जनरल लीकिंग डिवाइसेस भी इंपॉर्टेंट है, आप इनमें से कोई भी चार पांच लर्न कर लीजिए, मेरे अकॉर्डिंग सफिशेंट है। Wooden shores, wooden wedges, wooden plugs, splinter box, pad pieces, stopper plates, quick hardening cement, oakum, three leg stopper plate, adjustable shores, metallic grid shores, dog nails, काफ़ी सारे हैं, you can have a look at them. फिर आपका आता है वाटर टाइट रिस्क मार्किंग। जो आपका एरिया होता है जिसमें इमीडिएट Flooding हो जाती है तो उसको हम लोग रेड जोन में मार्क कर देते हैं, जो आपका कील से थोड़ा ऊपर ही मतलब यूजुअली होता है। और आपका जो भी कंपार्टमेंट्स हैं जो रेड जोन के अंदर अंदर हैं, जो मतलब जस्ट खतरे की सेकेंड टारगेट पे हैं खतरे की, तो उनको हम बोल देते हैं रेड ओपनिंग, और उनको भी रेड से मार्क कर दिया जाता है एक डोर में, ताकि भैया पता हो सामने वाले को वो उस डोर को खोल के घुस ना जाए अंदर, ठीक है, फिर दिक्कत हो जाएगी। तो ये चीज़ है। फिर आपका है कंट्रोल मार्किंग्स। कंट्रोल मार्किंग आपकी यूज़ की जाती हैं डोर्स की ओपनिंग के लिए और इन चीज़ों के लिए। तो जो आपका वाटर टाइट कंडीशंस होते हैं उनको हम वाटर टाइट कंट्रोल मार्किंग्स बोलते हैं। उनको यूजुअली हम लोग ब्लैक कलर में पेंट कर देते हैं डोर्स और हैचेस में। ये इंपॉर्टेंट है ताकि आपका जो वाटर टाइट इंटीग्रिटी है, मतलब वही है कि आपका वाटर टाइट है वो आपका, और वहाँ से पानी अंदर ना आ पाए जिस कंपार्टमेंट में वो फ्लड हुआ है उस कंपार्टमेंट से बाहर। फिर आपकी कंडीशंस है, देखो जो एक्स रे है, ठीक है, हम इसी अल्फ़ाबेट में नाम लेते हैं, तो इसमें एक्स आपका क्लोज है और वाई और जेड जोन्स आपके ओपन है। और जो एक्स है वो आप उसको सिर्फ डी सी एच क्यू या फिर ओ ओ डब्ल्यू के ऑर्डर्स पे ही खोल सकते हो। यांकी है आपका, जब एक्स और वाई डोर्स आपके बंद होते हैं तो आपका जेड ओपन होता है। जो एक्स और वाई ओपनिंग है ये बंद होती हैं, और मतलब see it is just nothing, it is ऐसा है कि अगर एक आपका डोर आपका भैया बंद है तो बाकी आपके खुले होते हैं, ठीक है। एक्स वाला तो आपका डेंजर का ही मार्क है, ठीक है। तो वाई को आप खोल सकते हो पैसेज के लिए, मतलब जाने आने के लिए, लेकिन उसको फटाफट बंद भी करना है। जैसे मान लो कि कोई लोग फंस गए हैं उस जोन में, वाई जोन में, तो आप उनको फटाफट वहाँ से बाहर निकाल के शट डाउन कर सकते हो जोन को। फिर ज़ूलू, तो जब आपका एक्स कंडीशन रख दी जाती है तो आपके एक्स वाई जेड तीनों दरवाजे बंद हो जाते हैं। और वही है आपका सेम है कि आप वाई को खोल सकते हो पासर बाय, मतलब कोई फंस गया है तो फिर से, ठीक है, लेकिन उसको जल्दी ही बंद करना होता है।
कंक्लूजन, अब सीधा है भैया कि डैमेज जो है वो अलग-अलग चीज़ों से हो सकता है। शिप को, अ, मेंटेन करना चाहिए, मतलब सारे, अ, प्रिकॉशंस लेने चाहिए जिससे डैमेज आपका ना हो पाए। वाटर टाइट इंटीग्रिटी डिपेंड करती है कि, अ, रेजिस्टेंस क्या है, ठीक है, पानी की तरफ, तो अच्छे से वाटर टाइट होना चाहिए आपका। अ, रिस्क और कंट्रोल मार्किंग्स जो हैं वो मेंटेन करती हैं water tight as well as gas light integrity on board ships. भाई दैट्स द कंक्लूजन, ठीक है। और just read it once, this chapter is sort of important. तो thank you, this chapter ends up here and we will meet in the next lecture. Till then take care, Jai Hind.